हेलो फ्रेंड्स, हमने एंटीमाइक्रोबियल जो हमने स्टार्ट किया था एंटीमाइक्रोबियल, उसमें हमने सल्फोनामाइड्स और बीटा लैक्टम antibiotics कर लिया था। अब हमारा आगे का है tetracycline, chloramphenicol, broad spectrum antibiotic और मैक्रोलाइड, ये सब पढ़ना है। तो उसमें हमें सबसे पहले इनका मैकेनिज्म देखना होगा। जो ये है antibiotics हैं, Tetracycline, Chloramphenicol है, मैक्रोलाइड antibiotics है, इनका एक बार हम मैकेनिज्म देखेंगे आज कि कैसे एक्ट करती है, कहाँ पर एक्ट करती है ये। सबसे पहले क्या ये जो करती हैं, जो टेट्रासाइक्लिन है, Chloramphenicol, ये सब जो antibiotics है, क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करती है। क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करती है। तो एक बार हम देखते हैं प्रोटीन सिंथेसिस में कैसे, कहाँ पर ये किसको इनहिबिट करती है। तो प्रोटीन सिंथेसिस में सबसे पहले यहाँ पर ये क्या होता है, ये एमआरएनए होता है। क्या होता है, ये एमआरएनए होता है और इसके ऊपर राइबोसोम इससे ये जुड़ा हुआ था। तो राइबोसोम की ये बैक्टीरिया में क्या होता है, एक तो फिफ्टी एस राइबोसोम सब यूनिट होती है, एक थर्टी एस सब यूनिट होती है राइबोसोम की। तो इसमें जो फिफ्टी एस सब यूनिट में ये दो साइट होती है, एक तो पी साइट होती है और एक होती है ए साइट। इसमें दो साइट होती है, पी साइट होती है, पी साइट को बोलते हैं पेप्टिडाइल साइट बोलते हैं, पी साइट को क्या बोलते हैं, पेप्टिडाइल साइट, और ए साइट होती है एक्सेप्टर साइट। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले क्या होता है, जो initiator complex of mRNA start protein synthesis and polysome formation. तो ये इनिशिएटर कॉम्प्लेक्स है, ये क्या करता है, स्टार्ट प्रोटीन सिंथेसिस शुरू करता है एंड पॉलीसोम फॉर्मेशन। उसके बाद क्या होता है, nascent peptide chain attached to the peptidyl site of fifty S ribosome. Fifty S ribosome की जो पेप्टिडाइल ये साइट होती है, पी साइट होती है, इससे क्या होता है, nascent peptide chain is attached, ये पेप्टाइड चेन अटैच होती है फिफ्टी एस राइबोसोम की पी साइट से। उसके बाद क्या होता है इसमें, next amino acid is transported to the acceptor site. अभी टीआरएनए क्या करता है, नेक्स्ट अमीनो एसिड को लेके आता है। Next amino acid is transported to the accept, इस एक्सेप्टर साइट से आके ये टीआरएनए क्या करेगा, अमीनो एसिड को लेके आएगा और ये इस साइट से जुड़ जाएगा। क्या होता है, next amino acid is transported to acceptor site to the ribosome by its specific tRNA which is complementary to the base sequence of the next mRNA codon. तो ये जो नेक्स्ट ये एमआरएनए कोडोन होता है, जैसे सी फोर होता है, इसका कॉम्प्लीमेंट्री लेके आता है, ये ए फोर लेके आएगा। कोडोन एंटी कोडोन कहते हैं, ये कॉम्प्लीमेंट्री इनमें बेस पेयरिंग होती है। तो टीआरएनए क्या करेगा, नेक्स्ट अमीनो एसिड लेके आता है और अमीनो एसिड ये यहाँ पे आके बाइंड हो जाएगा। उसके बाद क्या होता है, nascent peptide chain is transfer to the newly attached amino acid. जो पेप्टाइड चेन है, ये नेसेंट पेप्टाइड चेन है, ये क्या होगी, ये न्यूली अटैच्ड जो अमीनो एसिड है वहाँ पे जाके बाइंड होएगी। इस पे पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होगी अमीनो एसिड के बीच में। ये पेप्टाइड चेन है, ये पेप्टाइड चेन क्या करेगी, ये न्यूली अटैच्ड जो अमीनो एसिड है ये पेप्टाइड चेन जाके इस पे बाइंड होगी। इसमें क्या होगा, पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होता है और transfer of the peptide chain. ये पेप्टाइड चेन यहाँ से यहाँ पर ट्रांसफर होती है पी साइड से ए साइड पे। ये पी साइट है, और ये है ए साइट। तो पी साइट से ए साइट पे क्या होता है, पेप्टाइड चेन है ट्रांसफ़र होती है और यहाँ पे क्या होता है, पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होता है। तो हमने इसमें ही पढ़ लिया, nascent peptide chain is transferred to the newly attached amino acid by peptide bond formation and elongated peptide chain is transferred. उसके बाद क्या होता है, elongated peptide chain is transferred back, मतलब जो अभी हमने जो पेप्टाइड चेन उस जाके ए साइड पे जो नेसेंट पेप्टाइड चेन थी वो क्या पी साइड से ए साइड पे जाके पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन हो गया। फिर उसके बाद जो इलोंगेटेड पेप्टाइड चेन होती है ट्रांसफर्ड बैक या shifted back, elongated peptide chain is shifted back from the A site to P site. जो इलोंगेटेड पेप्टाइड चेन है वो शिफ्ट होती है ए साइड से पी साइड पे, and ribosome moves along the mRNA to expose the next codon for amino acid attachment. तो एक बार हम इसमें डायग्राम में देखते हैं। अब इसमें क्या होता है, जो ये, ये पेप्टाइड चेन है ये फिर क्या होगा, ट्रांसलोकेशन होता है। ट्रांसलोकेशन होती है ए साइड से पी साइड पे जो ये पेप्टाइड चेन होती है ये फिर अभी इसमें पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन हो गया ट्रांसफ़र, ये जो, जो ये थी पी साइड से जो पेप्टाइड चेन थी ये यहाँ पर जाके ये तीनों यहाँ पे जाके बाइंड हो गए थे, पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होता। उसके बाद क्या होगा, ये जो पेप्टाइड चेन है ये फिर के ट्रांसलोकेट होती है, इस ए साइड से पी साइड पे ट्रांसलोकेट होगी। देखो ये ट्रांसलोकेट हो गई, ठीक है। और फिर उससे क्या होता है, राइबोसोम मूव करता है, ऐसे प्रोटीन सिंथेसिस होता है, ये सब होता है इसमें, इस प्रोटीन सिंथेसिस में होता है ये सब। अब हमें क्या देखना है, हमें देखना है हमारे जो antibiotics है वो कहाँ पे एक्ट कर रही है। हमें क्या देखना है इसके अंदर, इस ये सब इसलिए बताया कि थोड़ा सा मतलब समझ सा आ जाए। ऐसे हम ऐसे पढ़ते हैं कि जो ये जो Chloramphenicol है ट्रांस, ट्रांसपेप्टाइडेशन को इनिबिट करती है, मैक्रोलाइड्स है ये ट्रांसलोकेशन को इनिबिट करते हैं। तो अभी हमने जैसे ये पढ़ लिया तो हमें समझ आ जाएगा कि कहाँ पे क्या कौन सी किस टाइप से एक्ट कर रही है। अब हम देखते हैं हमारा, तो हमने इसमें ये देख लिया, ये समझ आ गया होगा। Nascent peptide chain is transferred to the newly attached amino acid by peptide bond formation और elongated peptide chain is transferred या shifted back from A site to P site and ribosome moves along the mRNA to expose the next codon. फिर राइबोसोम मूव कर जाएगा एक्सपोज करने के लिए नेक्स्ट कोडोन को for amino acid attachment. Finally the process is terminated by the termination codon and protein is released. तो ऐसे ये सब क्या है, प्रोटीन सिंथेसिस होती है। अब हमें क्या देखना है, अब हमें देखना है हमारी antibiotics का क्या मैकेनिज्म है। ये तो हमने देखा प्रोटीन सिंथेसिस कैसे कैसे हो रही है। अब हम देखेंगे जैसे टेट्रासाइक्लिन ये सब कहाँ पे एक्ट करती है। तो इसमें जो है हम एक मिनट देखते हैं टेट्रासाइक्लिन का अब हम देखते हैं हमारी antibiotics का मैकेनिज्म। सबसे फर्स्ट नंबर वन क्या है, competition with tRNA for the A site. जो ए साइट थी, सबसे पहले क्या होता है, जो टीआरएनए है वो अमीनो एसिड को लेके आता है और ए साइट पे अटैच होता है। तो ये जो टेट्रासाइक्लिन है ये क्या करती है, ये कम्पीट करती है उस टीआरएनए से, उसको ए साइट पे बाइंड ही नहीं होने देती। टेट्रासाइक्लिन बाइंड कर, कहाँ पे बाइंड होती है कि याद रखना, टेट्रासाइक्लिन थर्टी एस राइबोसोम पे बाइंड होती है, ये याद रखना है। कौन सी एंटीबायोटिक थर्टी एस पे जुड़ बाइंड होती है, कौन सी फिफ्टी एस पे बाइंड होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Tetracycline bind to fifty thirty S ribosome and inhibit amino acid tRNA attachment to the A site. A site से जो अमीनो एसिड, जो एसाइल टीआरएनए है, टीआरएनए जो अमीनो एसिड को लेके आ रहा है, तो उसको इस पे बाइंड नहीं होने देती। तो टेट्रासाइक्लिन का क्या मैकेनिज्म हो गया, टेट्रासाइक्लिन कैसे मैकेनिज्म कैसे एक्ट करती है, bind to thirty S ribosome पे बाइंड करती है and inhibit amino acid tRNA attachment to the A site and ऐसे क्या करेगी, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट कर देती है। ये हो गया टेट्रासाइक्लिन का। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या है, abnormal codon anticodon leads to misreading of the message. ये जो abnormal codon anticodon leads to misreading, ये किसका काम है, कौन करता है ये, ये करती है अमीनोग्लाइकोसाइड, जेंटामाइसिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, कैनामाइसिन है, ये सब इस टाइप से एक्ट करती है। ये किसका मैकेनिज्म है, एमिनोग्लाइकोसाइड्स का। एमिनोग्लाइकोसाइड्स क्या करती हैं, bind to several site at thirty S and fifty S subunits as well as to their interface. और क्या करते हैं, freeze initiation, interfere with polysome formation and cause misreading of the mRNA codon. ये क्या करती है, इनकी वजह से ये ना बाइंड हो जाएगी, फिर क्या होगा कि कोडोन और एंटी कोडोन एक कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग होती है ना, तो इसमें कोई रॉन्ग कोडोन के साथ, मतलब कोडोन से एंटी कोडोन जो रॉन्ग आके बाइंड हो जाएगा, उससे क्या होगा कि फिर डिफेक्टिव प्रोटीन सिंथेसिस हो जाती है। तो ये अमीनोग्लाइकोसाइड का मेन ये याद रखना कि ये क्या करा कोज कराते हैं, मिसरीडिंग ऑफ द मैसेज. ये आता है कि इसका मैकेनिज्म अमीनोग्लाइकोसाइड में ये आता है कि क्या कराते हैं, मिसरीडिंग ऑफ द मैसेज करा देती है। तो ये हमने देख लिया अमीनोग्लाइकोसाइड का। नेक्स्ट उसमें क्या था, इनिबिशन ऑफ ट्रांसपेप्टाइडेशन। Chloramphenicol जो है वो किस पे बाइंड होगी, फिफ्टी एस राइबोसोम पे बाइंड होती है। Chloramphenicol कहाँ बाइंड होती है, फिफ्टी एस राइबोसोम पे बाइंड होती है and interfere with peptide bond bond formation. हमने देखा था जो टीआरएनए पहले तो आके जो अमीनो एसिड को लेके आता है वो पहले तो ए साइड पे बाइंड होता है, उसके बाद क्या होता है जो पी साइड पे जो पेप्टाइड चेन थी वो क्या होती है, ए साइड पे ट्रांसफ़र होती है और पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होता है। तो एक Chloramphenicol क्या करती है, interfere with peptide bond formation and transfer of the peptide chain from P site. P site से जो पेप्टाइड चेन ट्रांसफर होती है, पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, उसको ये क्या करती है, इनिबिट करती है। तो इस टाइप से क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट कर देती है। ये किसका मैकेनिज्म हो गया, Chloramphenicol का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हो गया। याद रखना है फिफ्टी एस पे बाइंड हो रही है Chloramphenicol.
नेक्स्ट देखते हैं इनिबिशन ऑफ ट्रांसलोकेशन। तो कौन सी एंटीबायोटिक है ट्रांसलोकेशन को इनिबिट करेगी, वो है erythromycin. Erythromycin and clindamycin also bind to fifty S ribosome. Chloramphenicol भी फिफ्टी एस पे बाइंड हो रही है, इरिथ्रोमाइसिन और क्लिंडामाइसिन भी कहाँ पर बाइंड होती है, फिफ्टी एस राइबोसोम पे बाइंड होती है। And hinder translocation of the elongated peptide chain back from A site to P site. जो ए साइड पे, जो, जो पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन हुआ था, ट्रांसफर द पेप्टाइड चेन होता पी साइड से ए साइड पे, तो अब फिर क्या होता है, वापस से जो ए साइड से जो ट्रांसलोकेशन होता है पेप्टाइड चेन का, वो वापस से ए साइड से पी साइड पे आती है। तो ट्रांसलोकेशन को ये जो, अ, मैक्रोलाइड्स एंटीबायोटिक्स होती है और जो ये क्लिंडामाइसिन और इरिथ्रोमाइसिन है, ये क्या करते हैं, उस ट्रांसलोकेशन को ही इनिबिट कर देते हैं, ट्रांसलोकेशन नहीं होने देती। तो क्या करते हैं, erythromycin and clindamycin also bind to fifty S पे बाइंड होंगी, ये भी किस पे, फिफ्टी एस पे बाइंड हो रही है। And hinder translocation of the elongated peptide chain back from A site to P site and ribosome does not move along the mRNA to expose the next codon. तो इससे क्या है, राइबोसोम मूव नहीं होएगा और इससे क्या हो जाएगा, पे-, पेप्टाइड सिंथेसिस में भी प्रीमैच्योरली टर्मिनेटेड। पेप्टाइड सिंथेसिस जो है, प्रोटीन सिंथेसिस, वो क्या हो जाएगी, टर्मिनेट हो जाएगी। तो ये हमने देख लिया। हम्म, अ, क्या, अ, एक बार ये एक ट्रांसलोकेशन को इनिबिट करती है कौन सी, तो अगर पूछे कि इरिथ्रोमाइसिन का और मैक-, मतलब मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स का क्या मैकेनिज्म है, तो मैक्रोलाइड अगर मतलब ब्रॉडली हम बोले तो क्या करती है, इनिबिट करती है किसको, ट्रांसलोकेशन को इनिबिट करती है। और हम, अ, किससे बाइंड होती है, फिफ्टी एस राइबोसोम से। और Chloramphenicol ट्रांसपेप्टाइडेशन को इनिबिट करती है, अ, मतलब transfer of the peptide chain, अ, और पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन इसको इनिबिट करती है। और ये abnormal codon anticodon leads to misreading, ये किसका है, अमीनोग्लाइकोसाइड्स का हो जाएगा। और टेट्रासाइक्लिन क्या करती है, ये कम्पीट करेगी टीआरएनए के साथ ए साइड से बाइंड होने के लिए, और ये थर्टी एस राइबोसोम पे बाइंड होती है और इनिबिट करती है amino acid tRNA attachment to the A site. A site से जो टीआरएनए अटैच होता है स्टार्टिंग में, ये उसी को अटैच नहीं होने देती, कम्पीट करेगी उसके साथ और क्या करेगी, उसके अटैच, उसके अटैच को, उसको अटैच नहीं होने देगी, उससे क्या होगा, प्रोटीन सिंथेसिस इनिबिट हो जाएगी। तो हम इसको एक बार डायग्राम में एक बार दोबारा से देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये समझ आ गया ना तो बस फिर मैकेनिज्म में कुछ भी नहीं है बस फिर तो, पर ये एक बार ना समझ आना बहुत ज़रूरी है। तो हमने क्या देखा टेट्रासाइक्लिन का, हमने क्या देखा, टेट्रासाइक्लिन क्या करती है, टेट्रासाइक्लिन सबसे पहले थर्टी एस राइबोसोम पे बाइंड होएगी, ठीक है। उसके बाद टेट्रासाइक्लिन की जो टीआरएनए बाइंड हो रहा है ना, सबसे पहले क्या होता है, टीआरएनए अमीनो एसिड लेके आता है, यहाँ पे आके बाइंड होता है ए साइड से। टेट्रासाइक्लिन ना इसी को बाइंड नहीं होने देगी, इसको बाइंड नहीं होने देगी तो आगे कोई प्रोसेस ही नहीं होएगी, तो इसने इसको यहाँ पे, अ, प्रोटीन सिंथेसिस को इस, इस स्टेप पे इनिबिट कर देना है। तो टेट्रासाइक्लिन क्या करती है, टीआरएनए को ए साइड से बाइंड नहीं होने देती। फर्स्ट हो गया टेट्रासाइक्लिन का।
उसके बाद क्या देखते हैं हम, Chloramphenicol. Chloramphenicol क्या करती है, अब ये टी आर एन ए यहाँ के बाइंड हो गया, उसके बाद क्या होता है, ये जो पेप्टाइड चेन होती है ये यहाँ से इस पर ट्रांसफ़र होती है, पी साइड से ए साइड पे पेप्टाइड चेन ट्रांसफ़र होती है। तो यहाँ पर जो अमीनो एसिड है उसके इनके बीच में क्या होगा, पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होगी, और इस पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन को ट्रांसफर द पेप्टाइड चेन, इसको कौन इनहिबिट करता है, Chloramphenicol. Chloramphenicol क्या करती है, transpeptidation, transfer of the peptide chain को इनहिबिट करेगी, और पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है उसको, यहाँ पर जो पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है उसको इनहिबिट करती है। कौन करती है, Chloramphenicol का हो गया। उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर ये हो गया। अब उसके बाद ये जो पूरी पेप्टाइड चेन होती है ना, वापस से ये पूरी की पूरी ट्रांसलोकेट होती है बैक, ये जो वापस से होती है किससे, ए साइड से पी साइड पे वापस से ट्रांसलोकेट होती है। तो इसके ट्रांसलोकेशन को कौन इनहिबिट करता है, मैक्रोलाइड antibiotics होती हैं, वो क्या करती है, जो ये ट्रांसलोकेशन होता है पी साइड से ए साइड पे अमीनो, ये जो पेप्टाइड चेन का, उसको इनहिबिट कर देती है मैक्रोलाइड antibiotics. तो आप लोगों को होपफुली ये समझ आ गया होगा। आ, इस वीडियो में इतना ही। आगे की वीडियो में हम Tetracycline, Chloramphenicol इन सब के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.